Hello friend, welcome back to my channel best gardening. तो दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके सामने नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच जाए। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है आपके सामने ये जो प्लांट दिख रहा है, BANYAN TREE यानी बरगद का पौधा, और यह लगभग अ, हमारे ख्याल से दो वर्ष पुराना प्लांट है, दो या ढाई वर्ष पुराना प्लांट है। इसका आप थिकनेस भी देख सकते हैं। और आज मैं आपको बतलाने जा रहा हूँ कि जो हम बोनसाई तैयार करते हैं, जो उसकी, उसका शेप देते हैं, उसमें हम क्या करते हैं कि या तो उसके शेप के लिए हम वायरिंग यूज करते हैं, यानी, यानी पौधे को वायरिंग करते हैं। दूसरा CLIP AND GROW METHOD है, और तीसरा मेथड शायद मैंने तो नहीं देखा, लेकिन हमने उस चीज़ को डाला है। आप चाहें तो हमारे चैनल पर जाकर उसको देख सकते हैं। एक और तरीका है जिसमें पहले ही से हम वायर को सेव कर देते हैं और वायर के थ्रू उसको हम बांधते हैं। तो ये आज मैं आपको जो बतलाने जा रहा हूँ वो CLIP AND GROW METHOD है। थोड़ा समय लेता है लेकिन बड़ा आसान मेथड है। जैसे आप ये पौधा देख पा रहे होंगे, यहाँ से मैंने कट किया था। इस पौधे कटिंग के बाद हमें दो ब्रांच मिले, एक ब्रांच इधर से और दूसरा ब्रांच इधर से। फिर मैंने इस ब्रांच को कट किया। कट करने के बाद फिर यहाँ से ऊपर जाना शुरू हुआ। फिर यहाँ से दो टहनियाँ निकली, मैंने इसको कट कर दिया। फिर ये ऐसे चलते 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 ऊपर की ओर चलते गया। अब हम क्या करेंगे कि मैं अब चाह, चाह रहा हूँ कि ये जो शेप जो आप देख रहे हैं जो जा रहा है, यहाँ से पौधा इधर की ओर जा रहा है, फिर इधर यह दाहिनी की दाहिनी तरफ मुड़ रहा है, फिर यहाँ से बाईं तरफ मुड़ रहा है। तो हम चाहते हैं कि इसके हाइट को इतने ही पे हम कंट्रोल करें, और ये दोनों ब्रांच मैं अभी आपके सामने इसको रिमूव कर रहा हूँ। जैसा कि हमने कनकेव कटर लिया है और कनकेव कटर की मदद से हम इसके ब्रांच को कट कर देंगे। इसको आप आसानी से ग्रो भी करा सकते हैं। जैसे जो कटिंग अभी आप देख रहे हैं, इसको आसानी से आप ग्रो करा सकते हैं। ये हो गया। अब एक ब्रांच हमारा इधर जा रहा है, दूसरा ब्रांच इधर जा रहा है। चूंकि हाइट को इतने ही पे हमको रुकना है, तो इसको यहाँ से हम इस पार्ट को कट करेंगे यहाँ से, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे एक लीव्स इधर है, दूसरा लीफ इधर है। तो यहाँ से अगर हम कट करते हैं, इसको यहाँ से हम कट करते हैं, तो एक ब्रांच हमें यहाँ से मिल जाएगा, दूसरा ब्रांच यहाँ से मिल जाएगा। और यही हमें इसका पैड क्रिएट करना है। यहीं पे हमको इसको घना कर देना है। अब इससे ज़्यादा हाइट हमको नहीं चाहिए।
ये मेरा दूसरा प्लांट। तो अब यहाँ से आप देखें, यहाँ से मैंने हार्ड प्रूनिंग की थी, फिर यहाँ से एक ब्रांच निकला जिसको हटा दिया हमने, फिर ब्रांच ये जा कैसे रहा है इधर से, फिर इधर की ओर मुड़ रहा है, यानी पहले लेफ्ट जा रहा है उसके बाद राइट की ओर मुड़ रहा है। एक ब्रांच यहाँ से लेफ्ट की ओर जा रहा है, एक ब्रांच राइट की ओर जा रहा है। तो हम अब सोचना हमें ये है कि किस ब्रांच को हमें हटाना है। मैं अभी हटाकर और आपको बतलाता हूँ। चूँकि ये ब्रांच यहाँ से जो गया है इस तरफ और ये थोड़ी आगे की ओर ये ब्रांच चली गई है, तो मैं सोच रहा हूँ कि इस ब्रांच को मैं भी हटाता हूँ। मैं इस ब्रांच को हटाता हूँ अभी। जी अच्छा खासा थिक ब्रांच है, आराम से ग्रो हो जाएगा। मैं इस ब्रांच को भी कट करूँगा, इसको भी यहाँ से मैं कट कर देता हूँ। अब ये रहा सिंगल ब्रांच। अब इसमें थोड़ी सी वायरिंग की हमें ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मैं इसको कुछ इस तरह ये करूँगा। मैं अभी आपको इसका फ्रंट दिखलाता हूँ। कुछ इस तरह के शेप में इसकी कर दी है। आप ये देख सकते हैं आप कितना खूबसूरत दिख रहा है। दोस्तों देख सकते हैं इसका शेप कितना खूबसूरत है। हम, हमें कई जगह से कटिंग करना पड़ा। ये आप देखिए, इस शेप को बनाने के लिए कई जगह हमने कोई वायर का इस्तेमाल इसमें नहीं किया है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से मैं चाहूँ तो इसको एंड कर सकता हूँ। मैं चाहूँ अभी तो इसको यहीं से कट करके इसको रोक सकता हूँ इतने हाइट पर, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जो सर्किल नुमा जो जा रहा है इसको यहाँ तक लेना चाहता हूँ, इसलिए मैं इस ब्रांच को जो है कट करूँगा। तो दोस्तों ये मेरा फोर्थ एंड लास्ट प्लांट। तो इसको मैंने स्टार्टिंग में ही इसको एस शेप दिया था हमने। यहाँ से उस वक्त शेप देते हुए यहाँ से ब्रांच क्रैक भी कर गया था, लेकिन चूंकि फाइकस में एक विशेषता होती है कि फिर अपने आप उसमें ब्रांच को जुड़ने की, तो अपने आप यह जुड़ भी गया है। तो इसको हमें क्या करना है कि इसकी सिर्फ हमें कटाई छटाई करनी है, यानी सिर्फ इसकी प्रूनिंग करनी है हमें। मैं प्रून कर भी आपको दिखलाता हूँ। सबसे पहले तो आप इनकी पत्तियों को साफ कर लीजिए, लेकिन पत्ती को जड़ से नहीं काटना है, कुछ इस प्रकार काटना है कि इसकी पत्ती की नीचे वाली छोटी सी डंडी जो है वो बची रहे, क्योंकि यहीं से नया सूट हमें मिलेगा।
एक चीज़, दूसरी चीज़ कि आप जो भी पौधा हमने दिखलाया वो आप देख रहे होंगे सभी अभी ग्रो बैग में लगे हुए हैं। ग्रो बैग में लगने का कारण ये होता है कि आपको जो भी थिकनेस मिलेगा प्लांट का वो ग्रो बैग में ही मिलेगा। आप इसको छोटे से बड़े ग्रो बैग में डालिए, शुरू में छोटे ग्रो बैग में डालिए, फिर आप उसको बड़े ग्रो बैग में डालते जाइए, तभी आपको थिकनेस मिलेगा। क्योंकि एक बार अगर हम प्लांट शिफ्ट कर देते हैं किसी बोनसाई पॉट के अंदर, तो फिर उसका ग्रोथ जो है वो धीमा हो जाता है। तो दोस्तों इसकी मैंने प्रूनिंग कर दी है और ये मेरा लास्ट प्लांट था। तो इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर यह वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स का सहारा ले सकते हैं, या किसी प्लांट से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स का सहारा ले सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।